प्यारे हरियाणावासी भाई और बहनों, जैसा हमको मालूम है कि संकट की ये घड़ी, कोरोना वायरस का जो फैलाव और उसके मद्देनज़र जैसे देश के प्रधानमंत्री ने आज 22 तारीख के लिए हमको जनता कर्फ्यू का आह्वान किया था और बहुत ही एक अच्छा विषय, आनंद का विषय ये लगा कि आज जिस प्रकार से हमने इस जनता कर्फ्यू में देश की 130 करोड़ आबादी के साथ हरियाणा के ढाई करोड़ लोगों ने एकजुटता दिखाई और एकजुट होकर के इसका प्रदर्शन किया। पूरे प्रदेश के जो समाचार मिले हैं, सब लोगों ने बहुत अनुशासित ढंग से और अपने आप को अपने घरों में रोक कर रखा। आवश्यक सेवाएँ वो उपलब्ध कराई गई, बाकी सब सेवाओं को बंद रखा गया। और साथ ही जो सायंकाल पाँच बजे अभी हम लोगों ने जो राष्ट्र के रक्षक इस नाते से सेवा कर रहे हैं समाज के लोगों की, उनके प्रति, उनकी सेवा के प्रति अपनी जो कृतज्ञता का आभार प्रकट किया, थाली ताली बजाकर, घंटी बजाकर एक ऐसा शंखनाद किया कि न केवल अपने देश में बल्कि दुनिया में भी इसका आभास होगा कि हम एकजुट होकर किसी भी बड़ी से बड़ी समस्या को हल कर सकते हैं। ये जो ध्वनि है, इस ध्वनि की तरंगें सारे देश में फैली हैं और कोरोना को निश्चित रूप से हम रोक कर रखेंगे और यहीं से वापस भगाएंगे, ये हमारा संकल्प है, इसको आगे लेकर के हम बढ़ेंगे। और इसमें मेरी एक विशेष अपील कि आज जिस प्रकार से घोषणा भले ही की गई कि हम 9 बजे तक जनता कर्फ्यू करेंगे, लेकिन आवश्यकता इससे भी आगे की है। हम ये जो सोशल डिस्टेंसिंग है, सामाजिक एक प्रकार से अलग-अलग रह करके भी इस एक इस युद्ध का मुकाबला करने के लिए हमने जो कमर कसी है, तो 9 बजे के बाद भी मेरी अपील है कि इस जनता कर्फ्यू को आगे भी बनाकर रखें। कम से कम आज रात्रि भर, प्रातःकाल पुनः 7 बजे तक इस जनता कर्फ्यू को हम बनाए कर रखें, ताकि हरियाणा में हम कह सकें कि 24 घंटे हमने जनता कर्फ्यू का पालन किया। निश्चित रूप से आवश्यक सेवाएं सब बनाकर रखी जाएंगी, उसमें चाहे हॉस्पिटल्स की बात है, हमारी स्वास्थ्य सेवाएं हैं, मेडिकल सेवाएं हैं, चाहे बिजली की सेवा है, पानी की सेवा है, सब्जियों की दुकानें हैं, सामान्य किराने की दुकानें हैं, ये सब बनाकर रखी जाएंगी। इसमें किसी प्रकार की कमी नहीं आने दी जाएगी। इसलिए आप सबसे मैं निवेदन करता हूं कि इन चीज़ों में ध्यान करते हुए आज पूरी रात भर भी इस जनता कर्फ्यू को बनाकर रखें।
हम आवश्यक सेवाओं की उपलब्धता बनाकर रखेंगे, जिसके अंदर खास करके कृषि के अंदर काम आने वाले जितनी भी सेवाएँ हैं उनको भी बनाकर रखना होगा, क्योंकि आज हमारा किसान खेत के अंदर पक्की फसल पक्की फसल को संभालने के लिए अपनी तैयारी कर रहा है, इसलिए उन कामों में भी, उन कामों को भी हम अपनी आवश्यक सेवाओं में ही लागू करके रखना चाहते हैं। जितने बड़े शहर हैं इनमें रेजिडेंट वेलफेयर एसोसिएशंस, एनजीओज, ये भी अपने आप में बड़ा काम कर रहे हैं, लोगों का सहयोग कर रहे हैं। और मेरी इनसे अपील है कि इस सोशल डिस्टेंसिंग के काम में ये लोग भी अपने अपने इलाके में और प्रयत्न करें। और कोई व्यक्ति अगर इनकी बात न सुने, किसी प्रकार का व्यवधान पड़ता है, तो सरकारी जो सेवाएं हैं उसका उपयोग करें, हमको हेल्पलाइन नंबर पर बताएं ताकि हम उनको निवेदन कर सकें। क्योंकि ये जो सारा अभियान, सारा आह्वान, ये जनता का अपना आह्वान है। <clears throat> इसमें किसी प्रकार की फोर्स या बल प्रयोग करने की आवश्यकता नहीं है। निर्देश भले ही सरकार की ओर से हो, अपील भले ही प्रधानमंत्री जी की हो, लेकिन जनता ने जैसे इसको अनुशासन के रूप में अपनाया है, ये हमारी बहुत बड़ी ताकत है, तो इसका ज़रूर ध्यान रखें। एक कदम हम और आगे बढ़ाने जा रहे हैं। <clears throat> जैसे देश भर में पिछहत्तर जिलों को लॉकडाउन किया गया है, उसमें हमने भी सात जिलों को उसमें जोड़ा है। सात जिले उस लॉकडाउन की श्रेणी में ही रहेंगे, वहाँ आवश्यक सेवाओं को छोड़कर बाकी सब काम बंद रहेंगे। ये सात जिले हैं फरीदाबाद जिला, गुरुग्राम जिला, रोहतक जिला, झज्जर जिला, सोनीपत जिला, पानीपत जिला और पंचकुला जिला। तो इस प्रकार से इन सात जिलों के सब नागरिकों को मेरी विशेष अपील है कि 31 मार्च तक ये लॉकडाउन रहेगा और 31 मार्च तक इस अनुशासन को जैसे आज दिन भर दिखाया है, इस अनुशासन को बनाकर रखना है। सब स्थानों पर सभी संस्थान बंद रहेंगे, इसमें किसी प्रकार की डरने की, घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। मुझे लगता है कि इस कोरोना के इस संघर्ष में हम बहुत नज़दीक हैं, अपनी मंजिल के नज़दीक हैं कि हम इस अपवर्ड ट्रेंड को एक फ्लैट ट्रेंड ला करके और डाउनवर्ड ट्रेंड की ओर ले जाने के लिए बहुत जल्दी हम समाचार पाने वाले हैं। इसलिए एक इस मनुष्य के, नागरिक के नाते, समाज के नाते, मानव जाति के नाते ये हमारा दायित्व तो बनता है कि हम अपने आप को मजबूत करें, संकल्प लें और दृढ़ संकल्पित होकर के आगे बढ़ें ताकि अपने इस दायित्व को हम पूरा कर सकें। और पुनः मैं आज ये जो हम लोगों ने एकजुटता दिखाई है, इसके लिए बहुत बहुत आभार प्रकट करता हूँ। और ख़ास करके लोगों ने जिस प्रकार से नागरिकों ने पाँच बजे इस ध्वनि का, चाहे शंख ध्वनि, ताली ध्वनि, थाली ध्वनि, ये जो एकजुटता दिखाई है, इसके लिए भी मैं उनका बहुत बहुत आभार प्रकट कर, करता हूँ। आप लोग इसी प्रकार से सहयोग बनाए रखिए, क्योंकि आप सरकार के आंख और कान हैं। आपके द्वारा किया जाने वाला हर काम समाज उपयोगी होगा, देश उपयोगी होगा, विश्व उपयोगी होगा। इसको बनाए रखें। आपका बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।